हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का आज की इस ट्रिक वाली क्लास में। ये क्वेश्चन cds 2023 में आया हुआ क्वेश्चन है। ध्यान दीजिए क्या सिंपल सा क्वेश्चन था। A B C are the sides of a triangle A B C, then under root A plus under root B minus under root C is always. तो देखते ही आप लोग आंसर कर सकते थे पॉजिटिव। कैसे? आप लोगों ने एक चीज पढ़ी होगी कि इस ट्रायंगल की दो साइड्स का सम, किसी भी दो साइड्स का सम तीसरी साइड से बड़ा होता है, ये चीज पढ़ी है। अब रैंडम एग्जांपल ले लीजिए 3, 4 और 5, इसको चेक करके देख लीजिए। चाहे इसको जब आप करेंगे तो 7 मल्टी ग्रेटर देन होगा, और अंडर रूट जब आप इसका निकालेंगे तो under root three, under root four और under root five. Under root को भी चेक कर लो, इसकी कितनी वैल्यू होती है, 1 पॉइंट कुछ होती है 7, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होती है, 2 होती है। इसकी वैल्यू 1.24 होती है, ठीक है, 2.24 होती है। इसको जैसे ही आप दोनों को ऐड करके ये घटाएंगे तो ऑलवेज आप देखेंगे कि पॉजिटिव आंसर आप लोगों के पास आएगा। चाहे किसी में भी अप्लाई करके देख लीजिए, किसी भी ट्रिपलेट के लिए अप्लाई करके देख लेना, आपका आंसर बड़ा ही आने वाला है। तो ऑलवेज ये वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव ही आपके पास आएगी। तो कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो आप विद इन सेकंड्स में सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन पसंद आया हो तो शेयर कर देना अपने सभी फ्रेंड्स से, और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना।